हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और इस वीडियो में हम पीएनपी के मॉडल पेपर के पैटर्न पर आधारित कुछ ऐसे क्वेश्चन हल करेंगे सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक घटनाएँ की, जो कि 30 अंक के आने वाले हैं आपकी सहायक अध्यापक लिखित परीक्षा के लिए। क्वेश्चन नंबर 101 से हम शुरू करेंगे। या वैसे तो यहाँ पर मेरे पास पूरा 150 प्रश्नों का मॉडल पेपर है जो हम धीरे धीरे आगे हल करेंगे। तो इसमें हम केवल 30 प्रश्न सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटनाओं के लेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2017 में नई दिल्ली में भारत जल सप्ताह 2017 का शुभारंभ किया गया, इसकी थीम क्या थी? तो दोस्तों इसकी जो थीम थी मैं आपको बताना चाहूँगा, समावेशी विकास के लिए जल एवं ऊर्जा। ठीक है, जल व ऊर्जा, समावेशी विकास के लिए इसकी थीम थी। क्वेश्चन नंबर 102 है, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ट्रिपल तलाक को किस संवैधानिक अनुच्छेद के तहत असंवैधानिक घोषित किया गया? अगर हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय ने ट्रिपल तलाक को, कई लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो अनुच्छेद 14 जो था उसमें जो मौलिक अधिकार हैं उसका खंडन करने के लिए ट्रिपल तलाक को असंवैधानिक सुप्रीम कोर्ट ने घोषित कर दिया, क्योंकि जो ट्रिपल तलाक था वो मौलिक अधिकारों के विरुद्ध था। तो ये 14 के हिसाब से अनुच्छेद 14। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 103, तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया? तो हिंदी साहित्यकार कृष्णा सोबती को ये पुरस्कार दिया गया, कृष्णा सोबती। ठीक है, इसका आंसर ये होगा। ये क्वेश्चन भी आ सकता है। भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 104 है। तो दोस्तों एस एन डी टी आपने जो है इसका नाम सुना होगा, श्रीमती नाथीबाई दामोदर दास थैकरे, है ना, वही है जो महाराष्ट्र में है, मुंबई। ग्रेप्स थ्री प्रयोगशाला का संबंध किस क्षेत्र से है? तो दोस्तों जो ग्रेप्स थ्री प्रयोगशाला का जो संबंध है वो सौर तूफान का अध्ययन करना, ठीक है, उसके क्षेत्र से है। उत्तर भारत के प्रथम वन्य जीव डीएनए बैंक की स्थापना कहाँ की जा रही है? उत्तर भारत के प्रथम वन्यजीव डीएनए बैंक की स्थापना बरेली में, उत्तर प्रदेश बरेली में की जा रही है। ठीक है, एक सेकेंड, ओके, बरेली, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। वह अकार्बनिक यौगिक कौन सा है जो कृत्रिम वर्षा में सहायक है? तो दोस्तों सिल्वर आयोडाइड, आयोडाइड वह अकार्बनिक यौगिक है जो आयोडाइड, जो कृत्रिम वर्षा में सहायक है। विजन 2020 फॉर इंडिया दस्तावेज किससे संबंधित है? तो ये गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले हिंदुस्तान के लोगों से संबंधित है। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य कौन सा है? तो दोस्तों भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य जो है वो है दिल्ली, सॉरी दिल्ली। ये आपका 109 क्वेश्चन का। और डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों ये इसे हिंदी में आप विश्व स्वास्थ्य संगठन कह सकते हैं और अंग्रेजी में कह सकते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 111 इधर होगा कि यहाँ पर सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो दोस्तों जो सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है वो है, उपग्रह की बात की जा रही है तो गैनीमीड सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। Question number 112, Jim Corbett national park किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों Jim Corbett national park Uttarakhand राज्य के नैनीताल जिले में स्थित है। उबेर कप किसके लिए दिया जाता है? उबेर कप अंतर्राष्ट्रीय महिला बैडमिंटन खेल के लिए दिया जाता है। नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो दोस्तों नो डाउट नीली क्रांति मछली उत्पादन से है। एक सौ पंद्रह मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया है? तो इसने जो है सात श्रेणियों में विभाजित किया है। मैं आपको सातों श्रेणियां बता दे रहा हूँ: दार्शनिक, कृषक, पशुपालक, कारीगर, योद्धा, निरीक्षक और मंत्री। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये देखिए सामान्य ज्ञान का क्वेश्चन है। भारत का जो नेपोलियन है, क्वेश्चन नंबर 116, तो दोस्तों भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। शतरंज का उद्भव, सॉरी शतरंज का उद्भव, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक सेकेंड कहाँ गया, हम्म एक सौ सत्रह, शतरंज का उद्भव कहाँ हुआ था? तो दोस्तों शतरंज का जो खेल है भारत में गुप्त काल के दौरान इसका उद्भव हुआ था। इसे चतुरंग नाम से जाना जाता है। यह भारत से ईरान एवं तत्पश्चात यूरोप में पहुंचा था। ठीक है, कौशीय शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो दोस्तों कौशीय शब्द रेशम के लिए प्रयोग किया जाता था। केंद्रक की खोज किसने की? केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। ईरान देश की मुद्रा का नाम क्या है? दोस्तों ईरान देश की मुद्रा का नाम रियाल है। आप लोगों ने सुना होगा रियाल। ठीक है, उड़न परी नाम से किस महिला खिलाड़ी को जाना जाता है? उड़न परी नाम से पीटी उषा, पीटी उषा को जाना जाता है। आगे आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में पूछा गया है। भारत का नहीं, राष्ट्रीय हिंदी दिवस नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है 10 जनवरी। कंफ्यूज मत होइएगा, 14 सितंबर में। भारत में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो अगर हम बात करें तंबाकू तो आंध्र प्रदेश। इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इंदिरा इंदिरा सागर बांध नर्मदा नदी पर स्थित है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 125, ग्रेट इंडियन डेजर्ट दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क कहाँ पर स्थापित है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क लखनऊ में है।
उत्तर प्रदेश में कर्मा लोक नृत्य कहाँ का है? क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस, सोनभद्र का है ये, इसका सही जवाब होगा सोनभद्र। कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों आगरा में है ये। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, सही जवाब है अमीर खुसरो को। और अंतिम क्वेश्चन होगा आपका 130, और तार्किक ज्ञान के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 130 है, सितार किसका मिश्रण है? तो वीणा और तंबूरे का मिश्रण होता है सितार। तार्किक ज्ञान को और नीचे जो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूचना तकनीकी जीवन कौशल, ये हम अगले वीडियो में आपको करवाएंगे। सो गाइस जुड़े रहें आप जो है हमारे चैनल से, सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आया हो, जानकारी अच्छी लगी, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो लाइक करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपको नोट्स चाहिए तो हम आपको अपना व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पर दे रहे हैं, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे। जी हाँ, आपकी स्क्रीन पर ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। आप हमसे लिखित परीक्षा के बेहतरीन नोट्स पा सकते हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए नए पैटर्न पर उपयोगी होंगे। तो इस पर आप अपना नाम, यूपीटीईटी में कितना मार्क्स है वो लिख करके मैसेज करें। छोटी सी फीस है, पाँच सौ रुपये फीस लगेगी आपकी नोट्स के लिए, और उसके बाद आपको कंप्लीट नोट्स आपको व्हाट्सअप पे पीडीएफ फाइल में मिल जाएंगे। Thank you so much, like the video and subscribe the channel.